मेरे नौजवान दोस्तों, नमस्कार। फ्रेंड्स, पिछले इस सीरीज़ के अपने एपिसोड के ज़रिए मैंने तैयारी करने का एक जो परिदृश्य हो सकता है उसके बारे में बहुत विस्तार से बातें करने की कोशिश की है और मुझे पूरा यकीन है कि यदि आपने ध्यान से मेरी बातों को सुना होगा, उन पर विचार किया होगा, तो डेफिनेटली आपको बहुत ही व्यावहारिक और सही दिशा निर्देश मिल सकेंगे। जैसा कि मैं इससे पहले भी बता चुका हूं कि फ्रेंड्स, ये जो एपिसोड हैं ये एक बार सुनकर और भूल जाने वाले एपिसोड नहीं हैं। मैं चाहूँगा कि इन्हें आप अपने पास कम से कम उस समय तक के लिए तो सुरक्षित रखें जब तक कि आप सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं। समय समय पर ये आपका मार्गदर्शन करते रहेंगे। इस सीरीज़ के अंतर्गत अब जो कुछ संख्याएं हमारे पास बची हैं, मैंने बहुत विचार करने के बाद यह निर्णय लिया कि हमें अलग-अलग question papers को लेकर के उन पर विचार करना चाहिए और ये जो question papers भी होंगे ये मेंस के होंगे, प्री के नहीं। हालांकि आप मेरी इस बात से थोड़ा सा चौंकेंगे और शायद सीधे-सीधे सहमत भी न हो कि प्री के क्यों नहीं, मेंस के क्यों, तो दोस्तों उसका कारण है। याद करने की कोशिश कीजिए कि इससे पहले के एपिसोड में मैं आप सबसे ये बात सैद्धांतिक रूप से कह चुका हूँ, जिस पर मैं बहुत गहराई से विश्वास भी करता हूँ कि जो रियल में जो प्रिपरेशन होती है वह मुख्य परीक्षा की ही होती है, प्री की प्रिपरेशन नहीं होती। प्री के लिए आपको सिर्फ थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी पड़ती है प्री के पैटर्न के अनुसार। मैं आपको कैसे विश्वास दिलाऊं कि यदि आपने मुख्य परीक्षा की सही तरीके से तैयारी कर ली है दोस्तों, तो प्री की तैयारी अपने आप ही हो जाती है। मेरे पास सच पूछे तो इतना वक्त नहीं होता है इस तरह के एपिसोड में कि मैं इन बातों को प्रूफ कर सकूं। अदरवाइज मैं एक एक टॉपिक को लेकर के ये प्रूफ कर सकता हूं कि देखिए प्री में ये जो प्रश्न पूछा गया है ये देखने में तो अलग सा लग रहा है और ऐसा महसूस होता है कि इसे सॉल्व करने के लिए आपके दिमाग में फैक्ट्स की जानकारी होनी बहुत ज़रूरी है और अगर आप ऐसा सोचते हैं तो आप गलत नहीं सोच रहे हैं। लेकिन उसी के समानांतर मैं यह भी प्रूव कर सकता हूं कि यदि आपने इस टॉपिक को सही तरीके से समझ लिया होता तो आप देखिए कि उसी समझ के आधार पर इसका आंसर दिया जा सकता है, जबकि तथ्यात्मक रूप से बातें आपके दिमाग में ज्यों की त्यों नहीं है कि आप बिल्कुल पॉइंट्स तक पहुंच जाएं, फिर भी आप सही उत्तर तक पहुंच जाएंगे। जब मैं इस तरह की बातें कर रहा होता हूं तो अपने बचाव में, अपने डिफेंस में ये बात मैं जरूर यहाँ कहना चाहूँगा कि जो बात अभी मैंने कही है ये सौ प्रतिशत लागू नहीं होती है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि हर एक प्रश्न के साथ ऐसा किया जा सकता है। कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जिन्हें आप तब तक हल नहीं कर सकते जब तक कि उनके बारे में फैक्चुअल जानकारी आपके पास ना हो, यानी कि फैक्ट्स की जानकारी सीधे-सीधे होनी चाहिए। लेकिन इस तरह के प्रश्नों की संख्या कितनी होती है? हमें यह बात कतई नहीं भूलना चाहिए कि रणनीति के अंतर्गत हमें प्री में कितना स्कोर करना है, और ये दिमाग में बिल्कुल बात मौजूद रहनी चाहिए कि जो हमारा स्कोर है वो 50% के यदि आसपास रहा तो बात बन जाएगी। बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं वो इस गलतफहमी में रहते हैं कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करना है। वो शायद ये मान करके चलते हैं कि हम 75% अगर स्कोर कर लेंगे तो ले दे करके 50% तो स्कोर हो ही जाएगा और हम क्वालिफाई कर जाएंगे। और उसका नतीजा ये होता है कि वो अपना सारा जोर, अपनी सारी मेहनत प्री के दृष्टि से उसी में झोंक देते हैं, रिजल्ट कुछ भी नहीं आता। मतलब मेंस की तैयारी की तो बात छोड़िए, प्री की भी उस तरह से तैयारी नहीं हो पाती और वो प्री भी क्वालिफाई नहीं कर पाते। उसका कारण यही है कि वो सिर्फ प्री की तैयारी कर रहे होते हैं और फैक्ट्स पर आधारित जो प्रश्न पूछे जाते हैं, क्या सच में वो इतने आसान होते हैं कि आप सीधे-सीधे फैक्ट्स के आधार पर उनके उत्तर दे सकें? कभी इस दृष्टि से सोच करके देखिए, जो प्रश्न पूछे जाते हैं उन पर विचार कीजिए तो आपको लगेगा कि नहीं, ये इतना आसान तो नहीं है कि हम सीधे-सीधे फैक्ट्स को याद करके ही इनके आंसर दे सकें। कुछ सीमा तक फैक्ट्स आपकी मदद कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि फैक्ट्स यहाँ आपकी जिस सीमा तक मदद करेंगे उससे कई गुना ज़्यादा मदद आपको मेंस की तैयारी वाला पैटर्न कर सकता है। वो आपको बिल्कुल सही उत्तर तक पहुंचा सकता है। दोस्तों, यहाँ मैं उसके बारे में बातें करने नहीं जा रहा हूँ, लेकिन मैं संभव हुआ तो आपको प्रूफ करके दिखाऊंगा कि कैसे मेंस की तैयारी के आधार पर ही आप इस प्रश्न का उत्तर बड़े आराम से दे लेते। और यदि मैं बाई the way भूल जाता हूँ ऐसा करना, तो यह मैं आपको अधिकार देता हूं कि आप मुझे स्मरण कराएं कि सर आपने ऐसा ऐसा वायदा किया था और प्लीज़ इस पर कुछ बातें की जाएं, ताकि फिर मैं अपने वायदे को पूरा करने की स्थिति में आ सकूं। तो दोस्तों, अब इस एपिसोड में मैं जो बात करने जा रहा हूं वो है जनरल स्टडीज़ का जो फर्स्ट पेपर है मेंस का, उसको आधार बनाकर। मुझे नहीं मालूम कि मेरी बातों से आप कितना सहमत हो पाते हैं, लेकिन कम से कम मैं तो अपनी बातों से सहमत हूँ और मुझे उसके बारे में कोई डाउट भी नहीं है। और अब जबकि मैं अपनी बात आप सब तक पहुंचा रहा हूं तो मेरे मन में कोई अपराध बोध भी नहीं है कि मैं कोई गलत बात आप सब तक पहुंचा रहा हूं, आप लोगों को किसी झांसे में रख रहा हूं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं जिस पर विश्वास करता हूं, बहुत गहराई के साथ विश्वास करता हूं, बहुत ही व्यावहारिक स्तर पर विश्वास करता हूं, वही बात आप सबके साथ शेयर कर रहा हूं। दोस्तों, कभी आप जो मेंस के पेपर होते हैं उन्हें इत्मीनान के साथ बैठकर पढ़िए। मैं अंडरलाइन करूंगा, इत्मीनान के साथ बैठकर पढ़िए, हड़बड़ी में नहीं। आप हड़बड़ी में पढ़ते हैं, हड़बड़ी में पढ़ने के बाद उस पेपर के बारे में अपना एक निष्कर्ष निकाल लेते हैं, अपने दिमाग में एक अवधारणा बना लेते हैं कि पेपर बहुत सरल था, पेपर बहुत कठिन था, पेपर बहुत बेकार था, हमसे तो तैयारी नहीं हो सकेगी, और बात खत्म हो जाती है। बात खत्म हो जाने से बात बनती नहीं है, और सच पूछे तो बात खत्म भी कहाँ होती है, एक नई शुरुआत हो जाती है।
इसलिए पहली बात जो मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आप जनरल स्टडीज़ का जो फर्स्ट पेपर है वो बहुत इत्मीनान के साथ उसके साथ कुछ वक्त गुजारिए। और जब मैं कह रहा हूँ कुछ वक्त गुजारिए तो ये मिनटों की बात नहीं है, ये घंटों की बात है। हो सकता है कि दिनों की भी बात हो। गुजारिए, बार बार प्रश्नों को पढ़िए, एक प्रश्न को कई कई बार पढ़िए और जानने और समझने की कोशिश कीजिए कि ये जो प्रश्न पूछा गया है इसका syllabus से किस तरीके का संबंध है। ये जो प्रश्न पूछा गया है इस प्रश्न का अगर आपको उत्तर देना हुआ, मान लीजिए कि आप मेंस तक पहुंच गए होते और आपको इसका उत्तर देना पड़ता, तो आप उसके उत्तर के लिए पॉइंट्स कहां से ढूंढ करके लाते? किताबों से मिलते, मैगजीन से मिलते, डिस्कशन से मिलते, या आपने कभी उस टॉपिक पर विचार किया होता तब मिलते, या अगर ऐसा कुछ भी नहीं है तो अभी तुरंत वो उत्तर आपके अपने दिमाग से आपको मिल सकते हैं। क्या ऐसा है? जब आप इत्मीनान के साथ इस पर विचार करेंगे तो हो सकता है कि कुछ बहुत ही रहस्यमयी सत्य आपके सामने प्रकट हो। जी हाँ, मिस्टीरियस ट्रुथ। मैं रहस्यमयी सत्य कह रहा हूं। रहस्यमयी सत्य मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जब भी सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की तैयारी की बात होती है, चाहे आप अपने स्तर पर निर्णय ले रहे हो, चाहे दूसरे लोग बता रहे हो, तो उनका जोर जिस बात पर होता है और सबसे ज्यादा होता है वो केवल इस पर होता है कि आप पढ़िए, ज़्यादा से ज़्यादा पढ़िए, ज़्यादा से ज़्यादा घंटे लगाइए, ज़्यादा से ज़्यादा किताबें पढ़िए, ज़्यादा से ज़्यादा नोट्स बनाइए। सारा जोर मेहनत पर होता है। वो आपके दिमाग की क्षमता को बढ़ाने की बात सोच ही नहीं पाते। वो कभी ये नहीं आपको गाइड करते हैं कि आप अपने मस्तिष्क की फर्टिलिटी को बढ़ाइए, उसे ज़्यादा उपजाऊ बनाइए। उसे उपजाऊ बना करके ही आप इस चुनौती का सामना कर पाएंगे, अदरवाइज कोई रास्ता नहीं है। ये आपको एहसास होगा जब आप इत्मीनान के साथ इसे पढ़ेंगे तो, या यूं कह लीजिए कि आपको पहली बार आपका जो अपना मस्तिष्क है, उस मस्तिष्क के पास जो अद्भुत क्षमताएं हैं उस पर यकीन हो सकेगा, आप उन्हें समझ सकेंगे, आप उन्हें जान सकेंगे। और जैसे ही आप इसे जान लेंगे, समझ लेंगे, इस पर यकीन करने लगेंगे, तो आप उसके लिए काम करना शुरू कर देंगे। और जैसे ही आप काम करना शुरू कर देंगे, मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि सिविल सर्विस एग्जामिनेशन के प्रिपरेशन का जो आपका तरीका है वो बिल्कुल बदल जाएगा। और जो बदलेगा वो इंटरेस्टिंग बात यह है कि आपके लिए अपेक्षाकृत आसान होगा। ये एक ऐसा प्यारा सा प्रिपरेशन का तरीका होगा जिसके साथ आप जीना चाहेंगे, जो आप करना चाहेंगे, जिसके साथ आप वक्त बिताना चाहेंगे, क्योंकि अब आपको अच्छा लग रहा है उसके साथ वक्त बिताना। अभी तो आपको बोझ लगता है, ये याद करना है, इतना पढ़ना है, इतना नोट्स बनाना है, इतना सब कुछ करना है, ये आपको बोझ लगता है। बोझ इसलिए लगता है क्योंकि जो आपका मस्तिष्क है, आपके मस्तिष्क की जो फर्टिलिटी है वो आपका साथ नहीं दे रही है। और याद रखिए कि वो आपका साथ देने को तैयार है, आप साथ लेने को तैयार नहीं है, क्योंकि आपको उस पर यकीन ही नहीं है। जब यकीन ही नहीं है तो आप उसका साथ क्यों चाहेंगे? और जब आप उसका साथ नहीं चाहेंगे तो वो क्यों आगे बढ़ करके अपना हाथ आपके हाथ में लेगा कि नहीं, मैं तुम्हारा साथ देने को तैयार हूं, तुम मेरा साथ लो, ऐसा वो बिल्कुल भी नहीं कहेगा। इसलिए मैंने कहा कि प्लीज थोड़ा सा वक्त बिताइए, इत्मीनान के साथ वक्त बिताइए, प्लीज ऐसा कीजिए। और एक दिन में केवल एक ही पेपर के साथ वक्त बिताइए, घालमेल मत कीजिए, ज्यादा मिक्स वेज मत बना दीजिए, एक ही पेपर बस, that's all, दूसरी कोई चीज नहीं। और एक एक प्रश्न को लीजिए, उन प्रश्नों पर विचार कीजिए, उनके डायमेंशंस के बारे में सोचिए, कौन कौन से आयाम हो सकते हैं, कहां कहां से आ सकते हैं। दोस्तों, पहली बार सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की तैयारी के जो रहस्यमयी जो स्तर हैं, जो लेयर्स हैं, वो आपके सामने प्रकट होंगे। मैं कोई रहस्यवादी की भाषा में बात नहीं कर रहा हूं, मैं कोई जादू चमत्कारिक या यूं कह लीजिए कि अलौकिक बात नहीं कर रहा हूं, मैं बहुत ही भौतिक जगत की बात कर रहा हूं। ये भौतिक सत्य ही है, लेकिन एक बार आप इसको जानने के लिए कुछ कोशिश तो करें, करके देखिए, और यदि जरा भी आपको परिणाम मिलते हैं तो प्लीज आप मुझे बताइए, ताकि मैं इसे और भी दूसरे लोगों तक और भी अधिक आत्मविश्वास के साथ पहुंचा सकूं। तो दोस्तों, आज बस इतना ही। इसी के साथ ही दोस्तों, आज के इस daily audio lecture को अब यहीं समाप्त करता हूं। नमस्कार।